किसान साथियों को प्रेम पूर्वक नमस्कार। किसान साथियों, आपके कमेंट्स आ रहे सर मैं अपने पशु का गेहूँ का दलिया तो खिला रहा हूँ, लेकिन गेहूँ का दलिया खिलाने के बाद ही मेरी गाय भैंस का दूध सूख रहा है। आपने बताया सर गेहूँ का दलिया दो उससे दूध बढ़ेगा, क्योंकि आपको पता है कि भाई गेहूँ का दलिया में एक अच्छा खासा प्रोटीन पाया जाता है और आप अपनी गाय का दूध भी प्रॉपर बढ़ा सकते हो। तो होता क्या है, आप तो रेगुलर अगर आप जब मान लो आप गेहूँ का दलिया आप खिला रहे हो, खिलाने के बाद क्या होता है कुछ दिनों के लिए दूध बढ़ जाता है, फिर अचानक दूध आपका घट जा रहा है। तो भाई दूध तो बराबर होना चाहिए, पीक लेवल पर होना चाहिए दूध, लेकिन आपका घटना नहीं चाहिए। तो देखिए कहीं ना कहीं हम भी गलती करते हैं किसान साथियों, जो मैं आपको क्लियर बताना चाहता हूँ कि आप गलती क्या होती है कि हम गेहूँ का दलिया को क्या करते हैं, पकाते नहीं है। आप जब भी गेहूँ का दलिया को पकाएँ तो कोशिश करो उसके अंदर गुड़ ऐड कर देने के लिए। गुड़ जो हमारे पास होती है उस गुड़ को आपको ऐड कर देने के साथ साथियों। देखिए जब भी आप गेहूँ का दलिया बना रहे हो उसमें आप जैसे कि आधा किलो आपने गेहूँ का दलिया बनाया एक पशु के लिए एक टाइम के लिए, उसमें आप 250 ग्राम गुड़ जरूर ऐड कर दें, उसके से 50 ग्राम की मात्रा मेथी जरूर डाल दें। आप इसको प्रॉपर जब आपके पशु का तैयार हो जाए, अब ठंड का मौसम आने वाला ही, इसमें आप सरसों का तेल भी ऐड कर सकते हो 100 से 50 ग्राम तक, और इनको अच्छे से मिक्स करके किसी से तो आप अपने पशु को देना स्टार्ट कर दें। तो जिन पशु का दूध कम हो रहा है या जिन पशु का दूध बहुत ही कम हो रहा है उनको अगर आप दे रहे हो तो आपके पशु का दूध बढ़ना स्टार्ट होगा किसान साथियों। और मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ किसान साथियों, जब भी, भी आप गेहूं का दलिया दें, कोशिश करें गेहूं का दलिया जो है आप बना के अच्छे से उसको पका के तभी आप गाय भैंस को दें किसान साथियों। अगर आप सोचो कि भाई मैं पानी में भिगो दिया हूँ उसको डायरेक्ट ऐसे मैं दे दूं, ऐसा आपको गलती नहीं करना है किसी। ये सब गलती की वजह से क्या होता है कि एक तो दूध बढ़ जाता है, लास्ट में आकर दूध आपका घट जाता है। तो ये गलती आपको नहीं करना है किसान साथियों। आपको गेहूं का दलिया हलवा की तरह बनाना, जैसे हम हलवा खाते हैं उस तरीके से आप इसको गेहूं का दलिया बनाएं और जब बन जाए दलिया अच्छे से बन के तैयार हो जाए तो इसके अंदर आपको मैं बता गुड़ डाल दें, दो सौ डेढ़ सौ ग्राम गुड़ डाल दें, इसके अंदर 50 ग्राम की मात्रा में मेथी ऐड कर दें और 100 ग्राम की मात्रा में सरसों का तेल आप दे, दे सकते हो, क्योंकि अब ठंड का मौसम आना स्टार्ट हो गया किसान साथियों। इसको आप कब सुबह और शाम जब भी आपकी गाय को आपने खाना पीना दे दिया, उसको देने के बाद आपको क्या करना है, इसको खिलाना और पानी बिल्कुल भी ना पिलाए किसान। इसको देने के बाद पानी की का, आ, पानी आपको कभी भी पिलाना नहीं किसान साथियों। अगर आप पानी पिला रहे तो आपकी बहुत बड़ी गलती हो जाएगी किसान साथियों। तो कोशिश करें आप यहाँ पे पानी बिल्कुल भी ना पिलाएं और इसको आप रेगुलर रखें। रेगुलर मतलब किसान साथियों आप इसको 15 दिन तक 20 दिन तक कंटिन्यू दें। आप देखो आपकी पशु जो कम दूध दे रही थी वो पशु पीक लेवल पर आ जाएगी किसान साथियों, और आपकी जो गाय भैंस है भरपूर मात्रा में दूध देगी किसान साथियों। जब आपके पशु दूध जब बढ़ जाएगा किसान साथियों तो आप इसको कुछ दिनों के लिए रोक दें, 10 दिनों के लिए फिर रोक दें, फिर बीच में आप एक दिन दो दिन करके देना स्टार्ट कर दें। आप रेगुलर इसको दे सकते हैं किसान साथियों। अगर आज आपने दिया है तो 2 दिन रुक जाओ, 2 दिन बाद फिर से उसको स्टार्ट कर दो। जब जब लगे भाई हाँ मेरे पास वो दूध थोड़ा डाउन ऊपर हो रहा है तो आप उसको फिर से रिपीट कर सकते हो किसान साथियों। इस तरीके से आप करोगे तो आपकी गाय और भैंस का दूध प्रॉपर बढ़ जाता है किसान साथियों। वीडियो कैसे लगी कमेंट्स बॉक्स में बताएं। अगर आप इस चैनल पहले विजिट करें प्यारा सा लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर कर लें। इस चैनल के माध्यम से आपको प्रतिदिन नई नई जानकारियां मिलती और मिलती रहेगी। जय हिंद, वंदे मातरम, राधे राधे जी।